जहाँ पे आपको स्पीडो मीटर, ओडो मीटर और फ्यूल मीटर देखने को मिल जाती है आज हम जिस बाइक के बारे में बात करने जा रहे हैं काफी बड़सों से लोगों की भरोसा जित्ती आई हुई है ये बाइक नामे टीवीए स्टार्ट सिथी प्लस लुक्स के बारे में बात करने तो टीवीए स्टार्ट सिथी प्लस आपको नेका स्टीट फाइटर लुक्स में देखने को मिल जाती है कलर के बारे में बात करने तो टीवीए स्टार्ट सिथी प्लस आपको six different color variant में देखने को मिल जाती है जहाँ पे आपको black blue, gray black, white black, black red, red black और blue silver color variant में देखने को मिल जाती है लाइटिंग्स के बारे में बात करें तो TBS Star City Plus में आपको front में halogen headlamp के साथ halogen indicators भी देखने को मिल जाती है और उसी के साथ आपको rear में halogen tail lamp के साथ halogen indicators भी देखने को मिल जाती है instrumental cluster के बारे में बात करें तो TBS Star City Plus में आपको digital plus analog instrumental cluster देखने को मिल जाती है जहाँ पे आपको speedometer, automator और fuel meter देखने को मिल जाती है उसी के साथ बाइक में आपको economic mode, power mode, neutral, low beam, high beam, left right indicator, service reminder और engine malfunction के light देखने को मिल जाती है handle bar के बारे में बात करें तो TBS Star City Plus में आपको left handle bar में passing switch, low beam, high beam, left right indicator और horn switch देखने को मिल जाता है और उसी के साथ आपको right handle bar में electric star switch देखने को मिल जाती है fuel tank के बारे में बात करें तो TBS Star City Plus में आपको 10 liter का main fuel tank capacity देखने को मिल जाती है और उसी के साथ आपको 2 लिटर का reserve fuel tank capacity भी देखने को मिल जाता है mileage के बारे में बात करें तो TBS Star City Plus में आपको 65 से लेकर 75 km पार लिटर की mileage भी देखने को मिल जाती है engine के बारे में बात करें तो TBS Star City Plus में आपको 109.7 cc के single cylinder four stock air cold fuel injected BS6 compliant engine देखने को मिल जाती है जहाँ पे आपको 8.19 PS की maximum power और 8.7 newton meter की maximum torque देखने को मिल जाती है gearbox के बारे में बात करें तो TBS Star City Plus में आपको 4-speed manual transition वाला gearbox देखने को मिल जाती है और उसी के साथ अगर हम top speed के बारे में बात करें तो TBS Star City Plus में आपको 100 km पार ओर की top speed भी देखने को मिल जाती है suspension के बारे में बात करें तो TBS Star City Plus में आपको front में telescope with weld tempers देखने को मिल जाती है और उसी के साथ आपको rear में 5-step adjustable hydraulic shock absorber suspension देखने को मिल जाती है braking के बारे में बात करें तो TBS Star City Plus में आपको front में dicks और rear में drum brake की सुविधा देखने को मिल जाती है और तो और TBS Star City Plus, Front और Rear दोनों में आपको Drum Brick की सुभीदा देखने को मिल जाती है Tire Size के बारे में बात करें तो TBS Star City Plus में आपको Front में 2.75 की 70 इंचेस बाला और Rear में 3.0 की 17 इंचेस बाला Tee-less टायर देखने को मिल जाती है Wheel Type के बारे में बात करें तो TBS Star City Plus में आपको Alloy Wheels देखने को मिल जाती है और अगर Seed Height के बारे में बात करें तो TBS Star City Plus में आपको 785 mm की Seed Height देखने को मिल जाती है Ground Clearance के बारे में बात करें तो TBS Star City Plus में आपको 172 mm की Ground Clearance देखने को मिल जाती है और उसी के साथ आपको 115 kg की curve weight भी देखने को मिल जाती है exhaust के बारे में बात करें तो TBS Star City Plus में आपको round ship chrome finished exhaust देखने को मिल जाती है sit type के बारे में बात करें तो TBS Star City Plus में आपको single sit देखने को मिल जाती है प्राइजिंग के बारे में बात करें तो TBS Star City प्लास ES Drum variant आपको 69,500 की एक शोरूम प्राइजिंग में देखने को मिल जाती है और उसी के आपको 83,620 रुपिस की on-road प्राइजिंग में भी देखने को मिल जाती है आपको 72,000 की एक शोरूम प्राइजिंग में देखने को मिल जाती है और उसी के सब 86,181 रुपिस की on-road प्राइजिंग में भी देखने को मिल जाती है आपको वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुच सके तो फिर मिलेंगे और एक वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई आपको वीडियो के साथ बाईजिग के साथ प्राइजिंग देखने को मिल जाती है